नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर सुपनिल सागर जैन, निरामा होमियोपैथी के अपने इस यूट्यूग चैनल पर आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ दोस्तों, आज मैं आपसे एक ऐसी मैडीसिन के बारे में बात करने वाला हूँ जो की लगभग आज के जितने भी युवा लोग हैं, लगभग उनमें से 60-70 प्रतीशत युवाओं को, हालां कि परसेंटेज थोड़ा जादा भी हो सकता है लेकिन मेरे हिसाब से कम से कम 60-70 प्रतीशत युवाओं को इस दवा की जरूरत पढ़ती ही है और युवाओं के साथ-साथ, वे लोग जिनकी उम्र 45-50 वर्ष की भी है, उन लोगों को भी कभी-कभी इस मेडिसन की जरूरत पढ़ जाती है यदि इस मेडिसन से उनके सिम्टम मैच होते हैं तो और ये जो मेडिसन है दोस्तों, होमियोपैथी में खास तोर से जिन लोगों के लिंग में कड़कपन आना बिलकुल खत्म हो जाता है उन लोगों के लिए ये एक वर्दान की रूप में काम करती है होमियोपैथी की एक बहुत अच्छे मैडिसेन है आप से बात करने वाला हूँ कालेडियम के बारे में बहुत अच्छी एक मैडिसेन है दोस्तों होमियोपैथिक, मैडिशनल सिस्टम की और इसके जो symptoms होते हैं वो मैं आज आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि किस तरह से ये जो व्यक्ति होता है ये कैलेडियम का patient बन जाता है ये पूरी एक कहानी होती है दोस्तों एक पूरा इतिहास होता है जो मैं आपको बताऊंगा और जब आप इस वीडियो को पूरा देखेंगे तो आपको लगेगा कि आपके अंदर भी कहीं न कहीं कैलेडियम का एक patient है तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ कि ये जो patient होता है ये युवा आवस्था से यानि कि 12-13-14 वर्ष की जो उम्र होती है तीनेज जो होती है उस उम्र से ही sexual abuse में आ जाता है यानि की कामप्रवक्ती का होता है बहुत जादा कामवासना इसके अंदर होती है और ये जो लड़का होता है ये continuously लड़कियों की ओर देखता रहता है और अशलील हरकतें बहुत जादा इसे पसंद होती है और इन ही सब कारणों से उसके शरीर में धीरे-धीरे कमजोरी आने लगती है बहुत जादा हस्त मैथन करने की उसकी आदत होती है और इसी कारण से उसका जो लिंग है वो पूरी तरह एकदम शितेल हो जाता है बिलकुल उसमें डीलापन आ जाता है कड़कपन उसका बिलकुल खत्म हो जाता है यह यहां से इसकी स्टोरी शुरू होती है और धीरे-धीरे जब इसका असर पूरे शरीर पर पढ़ने लगता है तब इस जो इसकी गलत आदते हैं उन गलत आदतों के कारण इसका पूरा शरीर दुर्वल होता चला जाता है और सबसे ज़ादा जो एफेक्ट पढ़ता है वो इसके दिमाग पे पढ़ता है और यह जो व्यक्ती होता है यह बहुत ज़ादा भुलकुल व्यक्ती बन जाता है बुलकड in the sense कि उसकी जो memory है वो बहुत जादा weak हो जाती है किसी भी चीज में उसका concentration यानि कि उसकी जो एकागरता है वो नहीं रहती for an example मैं आपको बता देता हूँ एक उधारण देकर कि मान लीजी आपके घर में कोई ऐसे व्यक्ति आपने जिन्हें देखा होगा जो बड़ी उम्र के हैं मैं उनकी बात नहीं कर रहा हूँ वो amnesia जो है उनका वो एक अलग बीमारी है लेकिन जो यंग अवस्था के बच्चे हैं जो अभी इस वीडियो को देखके उनको वो समझ रहे होंगे कि उनको ये प्राब्लम होती है कि वो जब मान लीजी उन्होंने कोई दरवाजा बंद किया है तो वो बंद करके आ जाते हैं और फिर उने लगता है कि पता नहीं उन्होंने वो दर्वाजा बंद किया है कि नहीं किया फिर जाके उसको चेक करते हैं कि दर्वाजा वास्तम में बंद उनसे हुआ है या नहीं हुआ है फिर अब आके बैट जाते हैं दस मिनिट तक ठीक रहता है और दस मिनिट बाद फिर उनको वही लगने लगता है कि पता नहीं मैंने दर्वाजा बंद किया था या नहीं किया था ये एक तरह का उनके अंदर एक obsession डेवलप हो जाता है हाथ दो लेंगे तो हाथ दो लेंगे और उसके बाद आके बैट जाएंगे खाना खाने फिर उनको लगेगा आरे मैंने हाथ नहीं दोए मतलब उनके दिमाग में एक तरह की debility डेवलप होने लगती है और इस debility का जो मुख्य reason है वो है उनका masturbation करना हस्त मैतन करना और बहुत जादा sexual abuse जिसे कहा जाता है वो सब जो समस्या हैं वो सब जो कारण हैं वो इनी समस्याओं को पैदा करते हैं वो जो व्यक्ति होता है वो बिलकुल याददाश्ट उसकी कमजोर हो जाती है इसके साथ ही कई बार उसकी ये जो समस्या होती है ये इतनी जादा गंबीर हो जाती है यानि कि भूलने की जो उसकी आदत होती है कि वो जिस काम को कर चुका है उस ही काम को करने के बाद आके और बैटके ये सोचता रहेगा कि यार मैंने अगर वो काम कर लिया होता तो चुकी होती है कि उसको ये सब चीजे याद ही नहीं रहती कि वो 10 मिनिट पहले ही काम करके आया है कोई भी जो उसने किया है याददाश्ट उनकी बहुत कमजोर हो जाती है लोगों के नाम वो भूल जाते हैं पांच मिनिट पहले जिस व्यक्ति से वो मिले थे उन्हें याद नहीं रहता कि मैं इस व्यक्ति से मिल चुका हूँ और यह सब किस कारण से होता है क्योंकि उन्होंने बहुत ही जादा कामोग प्रप्तिको अपने अंदर बढ़ा लिया है और धीरे धीरे यही यादत जो उनकी होती है दोस्तों ये उनके शरीर के लिए बहुत जादा हानिकारक बन जाती है और उनके जो लिंग में जो कड़कपन सामानेता आना चाहिए वो बिलकुल आना बंद हो जाता है लिंग बिलकुल शितिल हो जाता है कभी-कभी ऐसा होता है कि सोते समय उनके लिंक में थोड़ा सा फिर भी कड़खपन आ जाता है लेकिन जैसे ही आँख खुलती है सोके उठ जाते हैं तो रन्त कड़खपन खत्म हो जाता है इसके साथ ही जब वो संसरग करने जाते हैं यानि कि जब वो संभोग करने जाते हैं या किसी स्त्री के पास जाते हैं तो बिलकुल कड़कपन उनके अंदर रहता ही नहीं है sexual desire है, काम करने की इक्षा है, काम शक्ती है उनके अंदर लेकिन जो कड़कपन जिसको जितना होना चाहिए उतना उनका बिलकुल नहीं होता है और इसके कारण फिर धीरे-धीरे without erection ही यानि की कड़कपन आए बिना ही उनका जो है वो discharge हो जाता है कई बार आपने ऐसा मुझसे वीडियों के comment box में भी पूछा जाता है, मेरे live session में भी मुझसे पूछा जाता है कि डॉक्टर साब किसी भी लड़की से बात करें या किसी इस्तरी से बात करते हैं तो बात करते करते ही डिस्चार्ज हो जाता है इस्तरीयों को देखते रहते हैं और continuously जैसे ही देखते हैं तो उनका डिस्चार्ज हो जाता है उनके मन में जो है वो गंदे विचार आने लगते हैं तब उस condition में ये जो medicine है caladium ये उस व्यक्ति की बहुत जादा help करती है हलांकि दोस्तों मैं यहाँ पे clear करना चाहता हूँ एक बात कि ये जो सारी समस्या हैं ये खुद उस आदमी के द्वारा बनाई गई होती हैं तो जब तक वो आदमी खुद नहीं चाहेगा कि मुझे इस समस्या को solve करना है और मुझे इन अशलील हरकतों को छोड़ना है गंदी आदतों को छोड़ना है तब तक ये medicine भी एक limited तक ही एक सीमा तक ही उसकी help कर सकेगी एक limit तक ही उसकी help कर सकेगी और यदि वो इसके साथ उन अशलील हरकतों को छोड़ देगा और caladium का use करेगा तो उसके link में एक बहुत अच्छा कड़कपन जो है वो महसूस करने लगेगा उसको उसकी जो सारी समस्या है वो खत्म होने लगेगी याददाश्त की उसकी जो समस्या है खत्म होने लगेगी यदि हम female genital system की बात करते हैं दोस्तों तो यह जो medicine होती है यह इस्तरियों पर भी कारगर होती है और यदि इस्तरियों में इस प्रकार के symptom है तो वो भी इससे ठीक होते हैं इसका एक बहुत खास symptom होता है female का कि उनका जो genital organ होता है vagina के आसपास उनको बहुत ही जादा itching होत खास तोर से यह जो itching होती है यह जो खुझली होती है उसको pregnancy के दौरान में देखी जाती है और मतलब इतनी ज़्यादा itching हो सो भी नहीं पाती है यह एक बहुत खास symptom होता है इसका तीसरा सबसे खास symptom होता है दोस्तों कि इस patient का जो पसीना होता है वो मीठा पसीना होता है यानि कि उसमेंसे जो स्मेल आती है वो मीठी सी स्मेल आती है और कई बार इतनी ज़्यादा मीठी स्मेल आने लगती है कि वहाँ पे मक्हियां तक उसके शरीर पे आके बैठने लगती है मतलब यह एक बहुत ही खास observation है जो किया गया है और होमियोपैती में इसके उपर बहुत ज़्यादा study की गई है कि ऐसा व्यक्ति भी observe किया गया है जिसके पसीने में से बहुत sweet metallic taste जिसको कहा जाता है ऐसी sweet सी स्मेल आती है और मक्हियां उसके शरीर पे आगे पैठने लगती है तो इतनी ज़्यादा sweetness उसके पसीने में रहती है मीठापन उसके पसीने में रहता है तो यह भी इसका यानि कि कैलेडियम का एक बहुत ही खास symptom होता है इसके साथ में जिन लोगों को masturbation के साथ यानि कि हस्त मैस्त उनके साथ साथ धूम्रपान करने की भी आदत होती है तो ड स्मोकिंग करने की आदत है बिडी सिग्रेट पीने की जो आदत है उसको भी खत्म कर देती है इसके साथ साथ ही डैफने इंडिका भी एक मेडिसन होती है जो इस तरह का काम करती है उसका mother tincture यूज किया जाता है जिन लोगों को बहुत जादा स्मोकिंग करने की आदत है य और लोगों को बिडी सिग्रेट पीने की इच्छा को ये खत्म कर देती है तो कैलेडियम का उप्योग हम धूम्रपान को छोड़ने के लिए भी कर सकते हैं ये जो सारे सिम्टम्स होते हैं दोस्तों ये कैलेडियम के बहुत खास सिम्टम्स होते हैं और बहुत जादा help मिलत वजन की बहुत जादा है जिन लोगों को मैस्टरबेशन करने की आदत है जिन का लिंक का जो खड़कपन है वो पूरी तरह से खत्म हो गया है या फिर होता भी है तो वो केबल सोते समय ही होता है और जैसे ही वह किसी से इंटरकोर्स करने जाते हैं वैसे ही उनंका जो परटपन है वो पूरी तरह खत्म हो जाता है सीमेन का डिस्चार्ज होता रहता है लैटरिन के साथ बीरिय निकल जाता है बातरूम करने के दौरान बीरिय निकल जाता है तब इन सारी कंडिशन्स में कैलेडियम ऐसे व्यक्तियों की बहुत जादा हैल्प कर सकती है। अब यदि हम इसकी potency की बात करते हैं तो दोस्तों potency 30 potency से हमें इसको start करना चाहिए caladium 30 potency को और इसकी 30 potency की दो बूंद सुभे, दो बूंद दुपहर में और दो बूंद शाम को एक चम्मच पानी में मिला कर भी ले सकते हैं या फिर सीधे आप जीब पे भी रख सकते हैं कि दौनों ही तरीके best हैं कोई भी किसी भी तरह की दौनों तरीकों में दिखकत नहीं है company की जहां तक बात है कि आपको Caladium किस company के लेना है आप कोई भी company ले सकते हैं WSI ले सकते हैं rag bag ले सकते हैं SBL ले सकते हैं लेकिन अच्छी company लें ये तीनों company जो मैंने आपको बताई हैं अच्छी रहती हैं तो आप इनी का use करें वो ज्यादा अच्छी आपको result मिलेंगे